एक ही ये जीवन मिला है, निरंतर प्रयास करें इसे बेहतर से बेहतरीन बनाने का। नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। रीट मुख्य परीक्षा हेतु तो हम जो टेस्ट सीरीज प्रारंभ कर रखी है, आज उसका टेस्ट संख्या है उन्नीसवां। दो दिन हमने बीच में ये वीडियो नहीं डाले, जो पारिभाषिक शब्दावली है जो वो करवा रहे थे, ठीक है। वो दोनों वीडियो आपने नहीं देखे पारिभाषिक शब्दावली के, तो देख लीजिएगा। पहला सवाल आज के इस वीडियो के अंदर, कमेंट करते चलिएगा अगर आपको आता है तो। वर्ण किसे कहते हैं? सामान्य सा सवाल है, लेकिन ये सवाल बहुत बार पूछा गया है। किसी भाषा के लघुत्तम व्यंजनों को, किसी भाषा के लघुत्तम स्वरों को, किसी भाषा की लघुत्तम सार्थक ध्वनियों को, या किसी भाषा के अलघुत्तम सार्थक अक्षरों को। बताइए वर्ण किसे कहते हैं? कीजिए कमेंट। क्या हो जाएगा उत्तर? उत्तर हो जाएगा साथियों अपना यहाँ पर तीन नंबर, किसी भाषा की लघुत्तम सार्थक ध्वनियों को वर्ण है जो कहा जाएगा। दूसरा सवाल आपके सामने, धनुष टंकार में कौन सी संधि है? धनुष टंकार में कौन सी संधि है? विसर्ग, व्यंजन, दीर्घ या यण? बताइए तो कौन सी संधि हो जाएगी साथियों यहाँ पर? यहाँ पर धनुष टंकार में अपने संधि हो जाएगी क्या? कमेंट किया है कुछ साथियों ने। विसर्ग, विसर्ग संधि हो जाएगी, यानी कि धनु है धन टंकार, इस प्रकार से अपना मिलकर बन जाएगा धनुष टंकार, यानी कि विसर्ग संधि यहां पर हो जाएगी। चलिए अगला सवाल देखिए, किस शब्द में संधि नहीं मात्र है जो संयोग है? यहां पर संधि नहीं है मात्र <coughs> संयोग है, वो कौन सा शब्द है? दुष्कर्म, मात्राज्ञा, उल्लेख या प्रतिज्ञा? बताइए तो क्या हो जाएगा उत्तर? कीजिए कमेंट। उत्तर हो जाएगा यहां पर साथियों चार नंबर, यहां पर संधि नहीं मात्र संयोग है। जैसे कि हम दुष्कर्म की बात कर लेते हैं तो यहां पर क्या हो जाएगा? दुह धन कर्म है जो हो जाएगा, विसर्ग हो जाएगी। मात्राज्ञा में मातृ धन आज्ञा ये हो जाएगा। उल्लेख में बात करूं तो उत, उत धन लेख ये हो जाएगा, ठीक है। यहां पर मात्र संयोग है।
लाइक शेयर जरूर कर दें वीडियो को। मेरा प्रयास रहता है पूरी ईमानदारी के साथ आपके समक्ष कुछ ऐसे सवाल प्रस्तुत किए जाएं जो यकीनन परीक्षा में आपके लिए उपयोगी हो। तो वीडियो को लाइक कर दिया करें आप सभी, सभी दोस्तों को शेयर भी कर दिया करें। पहली बार देखने वाले सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी क्लिक कर लेना ताकि वीडियो की सूचना मिलती रहे। चौथा सवाल है, निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं है? कौन से शब्द में उपसर्ग नहीं है? आचार में, आचार में, विचार में या फिर प्रचार में? बताइए किस शब्द में उपसर्ग यहाँ पर नहीं है। तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा साथियों? उत्तर हो जाएगा एक नंबर, ए विकल्प है जो हो जाएगा अचार, इसके अंदर है जो उपसर्ग नहीं है। जबकि हम बात करें जैसे कि विचार है तो विधन चार, आचार में आधन चार, और जो प्रचार है <coughs> प्रचार प्र हो जाएगा। आचार जो है यहाँ पर एक संज्ञा शब्द है मात्र, क्या है ये? मात्र एक संज्ञा शब्द है। पांच नंबर विकल्प सवाल देखिए, किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं लगा है? वो कौन सा शब्द है जहां पर अधि उपसर्ग नहीं लगा है? अगर आपको संधि आती है तो आप आसानी से मामला सेट कर सकते हो। अध्यादेश में, अधिग्रहण में, अधोमुख में या फिर अधिपति में, किस शब्द में अधि उपसर्ग नहीं लगा है? तो यहां पर उत्तर हो जाएगा क्या बताइए? उत्तर हो जाएगा अधोमुख। अध्यादेश में पता है आपको अधि हो जाएगा, अधिधन आदेश। अधिग्रहण में भी मामला ठीक है, अधिपति में भी मामला ठीक है, अधोमुख में नहीं होगा। तो फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा अपने क्या, अधय हो जाएगा, अधय धन मुख हो जाएगा, नीचे मुख। समझ में आ गई बात? यहाँ पर अधि उपसर्ग नहीं है। छह नंबर सवाल है, आहट प्रत्यय से कौन सा शब्द नहीं बना है? आहट प्रत्यय से कौन सा शब्द नहीं बना है? रुकावट, कड़वाहट, चिल्लाहट या घबराहट? बताइए आहट प्रत्यय से कौन सा शब्द नहीं बना है? तो आसान सवाल है ये, तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पर एक नंबर, रुकावट नहीं बना है, जबकि तीनों ये कड़वाहट, चिल्लाहट और घबराहट है इसी से। सात नंबर सवाल है आपके समक्ष, सत्यासत्य शब्द का सही विग्रह है। सत्य का असत्य, सत्य और असत्य, सत्य या असत्य, दो व तीन दोनों।
तो सत्यासत्य का क्या हो जाएगा? विग्रह। विग्रह हो जाएगा साथियों यहाँ पर चार नंबर विकल्प, दो व तीन दोनों, यानी कि सत्य और असत्य भी हो सकता है और सत्य या असत्य भी हो सकता है। समास कौन सा हो जाएगा वो आप कमेंट करके बताइएगा। समास यहाँ पर कौन सा होने वाला है वो आप कमेंट करके बताना, ठीक है जी। आठ नंबर सवाल देखिए, असंगत सामासिक युग्म का चयन करना है आपको, जो असंगत है सामासिक युग्म। नवयुग नवयुवक जिसमें कर्मधारय समास यहाँ पर बताया है, रुद्रप्रिया में बहुव्रीहि समास बताया है, यथाविधि में तत्पुरुष समास बताया है, भक्ष्या भक्ष्य में द्वंद्व समास बताया है। तो बताइए यहाँ पर कौन सा है जो असंगत है, कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर असंगत हो जाएगा साथियों तीन नंबर, यथाविधि। यथाविधि के अंदर यहाँ पर दिया गया तत्पुरुष समास, जबकि यथाविधि के अंदर तत्पुरुष नहीं होगा। यथाविधि माने विधि के अनुसार, विधि के अनुसार, तो क्या हो जाएगा यहां पर हो जाएगा अव्ययीभाव समास, न कि तत्पुरुष समास, ठीक है। नौ नंबर सवाल देखिए, किस विकल्प में सभी शब्द <coughs> किस विकल्प में सभी शब्द पृथ्वी के पर्यायवाची है? अवनी, अचला, महीधर, मही, अवनी, वसुंधरा, मही, मैदिनी, अचल, मही, अवनी, रत्नाकर। किस विकल्प में सभी शब्द सारे के सारे? तो उत्तर हो जाएगा अपना दो नंबर, मही, अवनी और वसुंधरा, यहाँ पर तीनों जो पृथ्वी के पर्यायवाची है। साथियों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो ताकि और साथी जुड़ेंगे तो अपना ये चैनल परिवार भी आगे बढ़ेगा और साथियों की मदद भी हो पाएगी। दस नंबर सवाल है, पत्र। पत्र शब्द का अनेकार्थक शब्द समूह सही है, यानी कि पत्र एक अनेकार्थक शब्द है। किस विकल्प के अंदर सारे शब्द जो है पत्र के अनेकार्थक हैं, वो विकल्प चुनना है जो समूह। पन्ना, पंख, मोती, इसमें सारे हैं, या पानी, पत्र, सूर्य, पत्ता, चिट्ठी, पंख, पवित्र, पन्ना, सांप। बताइए किस विकल्प में पत्र शब्द का अनेकार्थक शब्द समूह सही है, कौन सा विकल्प है? उत्तर हो जाएगा अपना तीन नंबर, पत्ता, चिट्ठी, पंख, पृष्ठ भी होता है एक, ठीक है।
ग्यारह नंबर सवाल अपना पारिभाषिक शब्दावली वाला ही, विस्पर। विस्पर अंग्रेजी शब्द के लिए सही हिंदी शब्द है। विस्पर के लिए अधिपत्र, समापन, मजदूरी या कानाफूसी। बताइए विस्पर। कई बार सुना होगा, फिल्मों में भी ये आता है, कई बार ऐसे भी इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों से सुना होगा। उत्तर हो जाएगा चार नंबर, कानाफूसी, विस्पर। ठीक है, ये हो जाएगा कानाफूसी। बारह नंबर सवाल आपके लिए, बालक परिवार में रहकर कैसी भाषा सीख जाता है? शिक्षण विधियों से जुड़ा यह सवाल है। बालक परिवार में रहकर किस प्रकार की भाषा सीख जाता है? सांकेतिक भाषा, बोलचाल की, लिखित या कोई नहीं? तो यहाँ पर उत्तर हो जाएगा अपने क्या, दो नंबर, बोलचाल की भाषा है जो सीख जाता है बालक परिवार में रहकर। तेरह नंबर सवाल है, समतल पर बिखरी सामग्री को बहुत तेज प्रकाश द्वारा पर्दे पर प्रतिबिंबित किया जा सकता है। किसके द्वारा किया जा सकता है? फिल्म स्ट्रिप के माध्यम से, स्लाइड के जरिए, एपिडाइस्कोप के जरिए या मैजिक लालटेन के जरिए। इस सवाल का उत्तर है जो आप कमेंट करके बताना किसके जरिए, नहीं तो मैं सुबह कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा सही उत्तर। ठीक है, किसके जरिए प्रतिबिंबित किया जा सकता है। अगला सवाल है, बालकों को सिखाने से पहले यह आवश्यक है। अब क्या जरूरी है बालकों को सिखाने से पहले? अक्षर सिखाना, बारहखड़ी सिखाना, लेखन संबंधी जिज्ञासा उत्पन्न करना उनमें, या फिर उनको क्रियाशील बनाना। तो बालकों को अगर आप कोई चीज़ सिखाना चाहते हो तो उससे पहले क्या जरूरी है? तो जरूरी क्या हो जाएगा उत्तर? लेखन संबंधी जिज्ञासा उत्पन्न करना। क्या हो जाएगा? जिज्ञासा उत्पन्न करना उनके अंदर। ठीक, पंद्रह नंबर सवाल है, प्रिंट मीडिया में सम्मिलित नहीं किया जा सकता। किसको है जो प्रिंट मीडिया में <coughs> सम्मिलित नहीं किया जा सकता? समाचार पत्र को, पाठ्य पुस्तक को, पत्रिकाओं को या फिर विद्यालय पत्रिकाएं। तो प्रिंट मीडिया में सम्मिलित क्या नहीं होता है? पाठ्य पुस्तक जो है वो प्रिंट मीडिया में सम्मिलित नहीं होगी। बाकी समाचार पत्र, पत्रिकाएं, विद्यालय पत्रिकाएं जो होती है वो प्रिंट मीडिया में सम्मिलित की जाएगी। तो ये था आज का अपना वीडियो। लाइक कर दीजिए आप, अभी नहीं किया अभी तक तो सभी दोस्तों को सभी ग्रुप में शेयर किया करें। पहली बार देखने वाले चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। kavi_aadi_ganesh Hindi नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर आठ, साढ़े आठ हज़ार के तकरीबन साथी जुड़े हुए हैं। और जीके की निःशुल्क रूप से टेस्ट सीरीज़ के लिए अपना दूसरा जो कोचिंग वाला चैनल है नव सृजन क्लासेज, उसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वहाँ पर कला संस्कृति की अभी टेस्ट सीरीज चल रही है और शैक्षिक परिदृश्य कंप्लीट मैराथन वीडियो भी डाला हुआ है, तो वो भी आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा बढ़िया तरीके से। नव सृजन क्लासेज इस यूट्यूब चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलता है।